Hello and welcome to Mint Talk India. हमने स्टार्ट किया था आपके NCERT class 5 Mathematics का chapter number 13 Ways to Multiply and Divide, और ये है Part 6 वीडियो, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा चैप्टर है और हर एक क्वेश्चन को, कॉन्सेप्ट को मैं अच्छे से समझा सकूं, इसीलिए इस चैप्टर को टोटल 6 पार्ट्स में मैंने Divide किया है। ये है इस चैप्टर का आखिरी वीडियो और सारे लास्ट के क्वेश्चंस इसी में सॉल्व होने वाले हैं। So let's start reading. Make the best story problem. आपके पास एक सिचुएशन दी गई है और आपको क्वेश्चंस बनाने हैं। Each line gives a story. You have to choose the question which makes the best story problem. जैसे अभी तक हम सारे वर्ड प्रॉब्लम्स में क्या देखते आए हैं, हमारे पास कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ रहता है और लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा गया रहता है। तो हमें इन्हीं स्टेटमेंट्स को पढ़ के नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो सकता है उसी को करेक्ट टिक मार्क लगाना है। So first one is already marked for you. पढ़ लेते हैं एक बार। A shopkeeper has 50 boxes and there are 48 fruits in one box. एक शॉपकीपर के पास 50 बॉक्सेस हैं इस तरीके के और एक बॉक्स में 48 फ्रूट्स हैं। तो अगला क्वेश्चन कैसा आता है हमारे पास कि एक बॉक्स में अगर 48 फ्रूट्स हैं तो सभी बॉक्सेस में कितने फ्रूट्स होंगे, इसी तरीके का क्वेश्चन होता है ना। So that is the correct answer which is ticked here. How many fruits are there in all? This is the correct question. इसी के ऊपर हमें अगले कुछ क्वेश्चंस को बनाने हैं और हमें ये भी एक्सप्लेन करना है कि जो बाकी जो दो ऑप्शंस बच जाएंगे वो क्यों गुड चॉइसेस नहीं है, why they are not good. इसी को एक बार हम एक्सप्लेन कर लेते हैं। जैसे ये जो बच गया option number A, how much will the shopkeeper pay in all, इसका मतलब शॉपकीपर इन सब के लिए कितना पैसे पे करेगा। अब पे करने के लिए हमें एक यूनिट की वैल्यू पता होनी चाहिए, तो वो जो वैल्यू स्टेटमेंट में तो नहीं दिया हुआ, तो हम ये वाला चीज़ कैसे क्वेश्चन में बना सकते हैं, ये क्वेश्चन नहीं बन सकता, इसीलिए ए ऑप्शन करेक्ट नहीं हो सकता। और सी इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि how many more boxes will he need. More boxes हमारे पास तभी नीड में आएगा जब हमारे पास टोटल फ्रूट्स की क्वांटिटी हमारे पास दी हुई होगी कि हमारे पास इतने सारे फल हैं, हम कितने बॉक्सेस में इनको भरेंगे, तो वो तो हमारे पास दिया नहीं है, तो हम कितने बॉक्सेस चाहिए होंगे वो कैसे निकालेंगे। और वैसे भी स्टेटमेंट में दिया है कि उसके पास 50 बॉक्सेस ही हैं शॉपकीपर के पास, और ज़्यादा बॉक्स की हमें ज़रूरत है भी या नहीं वो हमें नहीं पता। So that is why this is also not a good option. तो इसी तरीके से हमें एक्सप्लेन करना है।
Let us see question 2. 352 children from a school went on a camping. 352 बच्चे स्कूल की तरफ से यहाँ पे कैंपिंग करने गए। कैंपिंग तो पता है ना, स्कूल की तरफ से किसी तरीके का एक्सकर्शन जिसमें बच्चे ऐसे टेंट बना के रात में किसी फॉरेस्ट में रुकते हैं, एनवायरमेंटल स्टडीज करते हैं। उसके बाद है statement, each tent had a group of 4 children, मतलब इतने बच्चों को हमें 4 से Divide करना पड़ेगा। तो अगला क्वेश्चन कैसे बन सकता है? Let us read the option. A है how many children did each tent have. एक एक टेंट के अंदर कितने बच्चे हैं? 1 2 3 4। यहाँ पे ऑलरेडी लिखा है 4 children are there in each tent. Each tent का मतलब एक टेंट में, तो ऑलरेडी दिया हुआ है 4 बच्चे हैं, तो इस तरीके का क्वेश्चन गलत क्वेश्चन बन जाएगा। Option B, how many tents do they need, मतलब स्कूल के इतने बच्चों को रात को रहने के लिए कितने टेंट्स की जरूरत पड़ेगी। ये एक करेक्ट आंसर हो सकता है क्योंकि टेंट के बिना तो इतने सारे बच्चे कहाँ रहेंगे, ये हमें पहले से ही पता होना चाहिए। तो हम 352 को अगर Divide कर देंगे 4 से तो हमें पता चल जाएगा कि कितने कितने टेंट हमें चाहिए होंगे, क्योंकि 4 बच्चे एक टेंट में, 4 और बच्चे एक और टेंट में, 4 बच्चे एक और टेंट में, इस तरीके से जब हम 4 4 4 4 करके Divide करेंगे तो हमारे पास नंबर ऑफ टेंट्स आ जाएंगे। So that is why this is the best option. लेकिन हम एक और बार ऑप्शन सी पढ़ लेते हैं और एक्सप्लेन करते हैं कि ये क्यों नहीं होगा। How many children in all are in the school. अरे ये तो ऑलरेडी दिया हुआ है, 352 चिल्ड्रन एक स्कूल से कैंपिंग जा रहे हैं। करेक्ट क्वेश्चन ये वाला ही है, ऑप्शन नंबर बी। अब question number 3, a shopkeeper has 204 eggs. एक शॉपकीपर के पास 204 अंडे हैं। He puts them in egg trays. वो एग ट्रेज में इन अंडों को रखता है। ईच ट्रे हैज 12 एग्स और एक ट्रे में वो 12 अंडे रखता है। अब इसके आगे का क्वेश्चन क्या हो सकता है? इसके पास टोटल 204 एग्स हैं और एक ट्रे में वो 12 अंडे रखता है। तो शायद क्वेश्चन ये हो सकता है कि इतने सारे एग्स को रखने के लिए उसे कितने ट्रे चाहिए होंगे, है ना। तो चलिए अब रीड आउट करते हैं options. Option A, how many more eggs will he need. अब मोर एग्स हमें कहाँ से मिलेगा, ये तो क्वेश्चन बन ही नहीं सकता क्योंकि उसके पास ऑलरेडी 204 एग्स हैं, ये हमें बताया गया है। ऑप्शन बी पढ़ते हैं, how many fresh eggs does he sell. Fresh eggs कहाँ से आ गया और वो कितने बेचेगा, ये तो उसकी मर्जी। तीसरा वाला पढ़ते हैं, how many egg trays does he need. हाँ, यही हमारा आंसर हो सकता है कि उसके पास इतने एग्स हैं और एक एक ट्रे में वो 12 एग्स को रखता है, तो फिर 204 एग्स को रखने के लिए उसे कितने ट्रे चाहिए होंगे। How many egg trays does he need. Let us read the next one. Question 4, the cost of one book is rupees 47.
And Sonu buys 23 books. आप दुकान में गए, एक बुक की कीमत 47 बताई है और आपको 23 बुक्स खरीदने हैं। तो अगला सवाल क्या होगा? 23 बुक्स खरीदने के लिए मुझे कितना टोटल मनी पे करना पड़ेगा? ऐसा ही तो क्वेश्चन होगा। तो चलिए ऑप्शन रीड करते हैं। Option A, how much money does she have. अब सोनू के पास तो उतना ही मनी होगा ना जितना उसके पापा देंगे। इसका इस हमारे स्टेटमेंट से कोई लेना देना नहीं है, ये करेक्ट क्वेश्चन बन नहीं सकता। Option B, how much money does she pay for the books. हाँ, ये हो सकता है। ऑप्शन सी भी पढ़ लेते हैं। What is the cost of 47 books. तो हमारे पास वन बुक की कीमत है 47। 47 बुक्स की कीमत कितनी होगी वो हम आराम से कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं। हम इसमें ये हमारा जो सेकंड स्टेटमेंट है ये तो हम यूज ही नहीं कर रहे, तो इसीलिए ये वाला क्वेश्चन भी करेक्ट क्वेश्चन नहीं हो सकता। करेक्ट क्वेश्चन बी वाला ही होगा, क्योंकि ये कंप्लीट करता है क्वेश्चन को। अगर एक बुक की कीमत 47 है और सोनू ने 23 बुक्स खरीदा है तो उसे 23 बुक्स के लिए कितने पैसे देने पड़ेंगे, वही इस क्वेश्चन का मतलब है और वही करेक्ट ऑप्शन भी है। How much money does she pay for the books. So I hope you have understood very well. Let us move forward and read cross check for Hari Sharan. Hari Sharan wanted to divide rupees 2456 amongst his four sons. He asked his eldest son to tell him how much money each one will get. Hari Sharan पापा के पास इतना पैसा है 2456, जिसे वो इक्वली Divide करना चाहते हैं अपने चार बेटों में। अब इसके लिए वो पूछ रहे हैं कि एक एक बच्चे को, एक एक बेटे को कितना मनी मिलेगा। तो उसके लिए एल्डेस्ट सन को इन्होंने क्या बोला कि इतने अमाउंट को Divide कर दो 4 से। तो एल्डेस्ट सन ने Divide किया और बोला कि पापा each one of us will get rupees 624। लेकिन जब हरिशरण ने 624 देना शुरू किया हर एक बेटे को, उन्होंने देखा कि लास्ट में जब उनको चौथे बेटे को देना था तो उनके पास 624 बचना चाहिए था ना, but he was left with less money. उनके पास इस अमाउंट से कम पैसा रह गया था। मतलब कि ये जो डिवीजन हुआ था ये रॉन्ग डिवीजन हुआ था। तो करेक्ट डिवीजन हम यहाँ पे साइड में पहले करके देख लेते हैं। ये है रुपी 2456, जिसे हम 4 से Divide कर रहे हैं। एक डिजिट 4 के टेबल में नहीं जाता, इसीलिए 2 डिजिट लेके हम आगे बढ़ेंगे 24। सो 4 6 ज़ा 24 होता है, 0 रिमाइंडर, उसके बाद 5 आया। 5 4 के टेबल में नहीं जाता, लेकिन 5 से छोटा नंबर जाता है फोर वन ज़ा फोर, रिमाइंडर बचता है वन, उसके बाद सिक्स नीचे आया सिक्सटीन, देन फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और हमारे पास जीरो जीरो रिमाइंडर बच जाता है। यानी कि करेक्ट आंसर क्या था? करेक्ट आंसर रुपीज 614 होना चाहिए था, जबकि यहाँ पे एल्डेस्ट सन ने 624 निकाला था, इसीलिए ये डिवीजन उसने रॉन्ग कर दिया था। और यही चीज़ पापा को समझ में आ गई। It seems you have made some mistakes in the calculation, let me check. Then पापा ने खुद उसे क्रॉस चेक किया। कैसे? हरिशरण मल्टीप्लाइड 624 विथ 4, मतलब अगर सच्ची में हर एक बच्चे को 624 मिलना चाहिए था तो मेरे तो चार बच्चे हैं, चारों से मैं जब Multiply करूंगा मेरे पास जितना पैसा है वो वाला अमाउंट मुझे मिलना चाहिए। And what he got? He got rupee 2496, जबकि हरिशरण के पास तो 56 था, ये 96 नहीं था। तो इसीलिए हरिशरण को भी पता चल गया कि कैलकुलेशन रॉन्ग हुई थी। तो ये उसने क्या किया, ये उसने क्रॉस चेक किया, वही क्रॉस चेक जो आपने भी करना सीखा है। और ये क्रॉस चेकिंग हम कैसे करते हैं? सपोज किसी भी नंबर को जब हम Divide करते हैं किसी नंबर से तो हमारे पास एक क्वोशेंट आता है, मतलब आंसर आता है। उसी आंसर फिगर को अगर हम डिवाइजर के साथ Multiply कर दें तो हमारे पास बड़ा वाला डिविडेंड वाला नंबर आ जाता है। जैसे यहाँ पे 614 को अगर मैं 4 से Multiply कर दूं, मेरे पास यही वाला नंबर आ जाता है 2456। इसी तरीके से हरिशरण ने क्रॉस चेक किया था और हम भी क्रॉस चेक करते हैं। तो उसी तरीके के कुछ क्रॉस चेकिंग वाले डिवीजन हमें भी करने हैं। We have to do the divisions and we have to check our results by multiplication. Number A, 438 divided by 9. So let us do, let us write 438 divided by 9. सबसे पहला स्टेप, 9 एक डिजिट है तो एक डिजिट को देखो, 4 क्या वो 9 के टेबल में जाता है? नहीं जाता। So we will take 2 digits, 43. 43 तो 9 के टेबल में नहीं जाता, लेकिन उससे छोटा नंबर 9 4 ज़ा 36 होता है। Then the remainder we will get is 7. उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में 8 नीचे आया, 78 हमारे पास नंबर आया। Then next step is 9 8 ज़ा 72 and the remainder we have got here is 6. अब जब हमारे पास रिमाइंडर आ जाता है उसका हम क्रॉस चेक कैसे करते हैं? तो इस तरीके के डिवीजन को क्रॉस चेक करने का फॉर्मूला ये है कि डिविडेंड इज इक्वल टू, मतलब ये जो अंदर का नंबर है that is equal to divisor multiply by the quotient plus the remainder. मतलब कि डिविडेंड दैट इज 438, ये वाला number, that will be equal to the divisor 9 multiply with the quotient that is 48 plus the remainder that is 6. और जब हम इस वाले कैलकुलेशन को आगे बढ़ेंगे, 9 Multiply by 48 that is 432, उसको जब हम 6 के साथ ऐड करेंगे हमारे पास 438 आ जाएगा और वही है डिविडेंड वाला number, that is 438। So we can say that yes, हमने कैलकुलेशन करेक्ट किया है। This is the way we will cross check. Let us do the next one, B, 3480 divided by 12. So here I have done the division. 12 twos are 24, remainder आया 10, उसके बाद 8 नीचे, हमारे पास नंबर आया 108. 12 nines are 108 होता है, उसके बाद 0 आया नीचे, then 12 zeros are 0 होता है और हमारे पास 0 0 रिमाइंडर आ गया, डिवीजन कंप्लीट हो गया। And what is the answer we have got? 290. ये हमारा क्वोशेंट है, that means we have to multiply 290 by 12 और इस मल्टीप्लिकेशन को करने के बाद हमारे पास वही डिविडेंड वाला नंबर आ गया 3480. So yes, our calculation was correct. Let us see question number C, 450 divided by 7. तो यहाँ पे मैंने Divide किया 450 को 7 से और हमारे पास क्वोशेंट आया 64. अब 64 के साथ साथ हमारे पास 2 रिमाइंडर भी बच गया। जब हमारे पास रिमाइंडर बच जाता है उसे हम कैसे क्रॉस चेक करते हैं? हम क्वोशेंट को Multiply करते हैं डिवाइजर से, 64 Multiply बाय 7 और उसके बाद जो रिमाइंडर बचा था उसे हम कर देते हैं add, that is plus 2. So 64 multiply by 7 is 448 and 448 plus 2 is 450 और यही 450 हमारा डिविडेंड था। तो इसी से हम बोल सकते हैं कि हाँ, हमारा जो कैलकुलेशन था डिवीजन वाला वो करेक्ट था। Now next question D, 900 divided by 10. ये तो सबसे ज़्यादा आसान है। 900 divided by 10 gives us answer 90. अब इसका क्रॉस चेकिंग भी बहुत आसान है। क्रॉस चेक मतलब quotient multiply by divisor, 90 multiply by 10 क्या 900 होता है? यस, ये तो हम मेंटली ही करके देख सकते हैं। 90 Multiply by 10 is 900 जो है हमारा dividend. So we can say that yes, our calculation, our division is correct. Next is E, 678 divided by 6. तो सबसे पहले 6 1 ज़ा 6, उसके बाद 7 नीचे आया, अगेन 6 1 ज़ा 6, रिमाइंडर आया 1, 8 आया नीचे, नंबर है 18, 6 3 ज़ा 18 और हमारे पास 0 0 रिमाइंडर बच गया। Let us do the cross check. 113 को Multiply करेंगे 6 से, क्या हमारे पास 678 आता है? Yes. After multiplying 113 with 6, that is quotient को अगर हम डिवाइजर से Multiply करेंगे हमारे पास हमारे डिविडेंड वाला नंबर आ जाता है 678. So yes, our calculation is correct. Next is F, 2475 divided by 11.
So step number 1, 11 2 ज़ा 22 होता है, 4 से 2 सब्ट्रैक्ट करके 2 रिमाइंडर, फिर 7 नीचे आया। 27 कैसे जाएगा? 11 2 ज़ा अगेन 22, 7 में से 2 माइनस करके 5 रिमाइंडर आया और ये वाला 5 आया नीचे 55। देन 11 5 ज़ा 55 और 0 0 रिमाइंडर बच गया। That is our quotient is 225। ये 11 है हमारा dividend. Now we will multiply 225 with 11 और फिर क्योंकि 0 हमारे पास रिमाइंडर था उसे हम ऐड करेंगे तो भी चलेगा, नहीं करेंगे तो भी चलेगा। So let us check 225, that is our quotient when multiplied with the divisor will give us the answer 2475, जो कि है हमारा डिविडेंड। तो इसी से हम बोल सकते हैं कि हाँ, हमारा जो डिवीजन वाला कैलकुलेशन था वो हमने करेक्ट किया। Now let us see the next question, the last question of your text book. Solve the given sums and color the answers in the grid given below and see what you find. हमें इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और जो आंसर आएगा इस ग्रीन कलर के ग्रिड में हमें उस आंसर वाले बॉक्स को कलर कर लेना है और फिर हमें एक शेप मिलेगा। सो let us सी, सबसे पहला है 21 multiply by 16. 21 multiplied by 16 is 336. The next is 15 7 za. 15 multiplied by 7 is 105. 93 multiplied by 2 is 186. उसके बाद यहाँ पे 17 multiplied by 5 is 85. 10 multiplied by 10 mentally भी कर सकते हैं, that is 100. 26 multiplied by 26 is 676. 77 multiplied by 10 is 770, mentally भी कर सकते हैं। 50 multiply by 10 is 500, ये भी हम मेंटली कर सकते हैं। 11 multiply by 11 is 121. 59 multiply by 7 is 413. 31 multiply by 19 is 589. 85 multiply by 30 is 2550. 64 multiply by 42 is 2688. 3200 divided by 40, ये डिवीजन भी जब हम करेंगे हमारे पास 80 आंसर आएगा। और उसके बाद 19 Multiply by 3, 19 3 ज़ा 57, 248 डिवाइडेड बाई 8, यहाँ पे मैंने किया है, आंसर है 31। अगला डिवीजन है 432 divided by 18, so 432 divided by 18, 0 0 remainder और आंसर है 24। Next one 729 divided by 9, our answer is 81. Next division 825 divided by 5, 0 0 remainder के साथ हमारा आंसर है 165.
Next sum is 221 divided by 13। तो हमारे पास इस डिवीजन को करने के बाद 0 0 रिमाइंडर और आंसर आया 17। Next one 576 divided by 12, 0 0 remainder के साथ हमारा आंसर आया 48। अगला वाला है 288 डिवाइडेड बाई 4 और इस डिवीजन को भी करने के बाद 0 0 रिमाइंडर आया था, आंसर आया था 72। उसके बाद वाला डिवीजन 869 डिवाइडेड बाई 11, 869 को 11 से डिवाइड करने पे 0 0 रिमाइंडर और आंसर आया 79। और ये वाला 847 divided by 7, again 0 0 remainder और हमारे पास आंसर आया था 121। और लास्ट के दो डिवीजन है 981 डिवाइडेड बाई 3, हमारा आंसर आया 327 एंड 475 डिवाइडेड बाई 19, हमारा आंसर आया 25। तो इस तरीके से सारे डिविजन्स हमने कंप्लीट कर लिए। और इन सब नंबर्स को जब आप कलर करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके का शेप आएगा। So that was the last question of your text book. I hope you have enjoyed doing this lesson. हम मिलेंगे बहुत ही जल्दी हमारे लास्ट चैप्टर के साथ। Till then thank you very much and God bless you all.
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.